Hello students, welcome to the channel Medicosmantra. तो आज इस वीडियो में हम जानेंगे UP AYUSH COUNSELING के टाइम जो भी डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड होते हैं उसके बारे में। तो सबसे पहले जो इम्पोर्टेंट DOCUMENT है उसमें आता है नीट का एडमिट कार्ड, जो एडमिट कार्ड लेके आप एग्ज़ाम देने गए थे। फिर नीट रिजल्ट, डोमिसाइल सर्टिफिकेट मतलब आपका निवास प्रमाण पत्र, फिर हाई स्कूल की मार्कशीट और हाई स्कूल की सर्टिफिकेट, फिर ट्वेल्थ की मार्कशीट और ट्वेल्थ की सर्टिफिकेट, फिर आपका फ़ोटो लगेगा दस से बारह फ़ोटोज़ पासपोर्ट साइज़। फिर उसके बाद कैटेगरी सर्टिफिकेट भी लगेगा, ओबीसी अगर आप ओबीसी के कैटेगरी से हैं, एससी, एसटी या फिर ईडब्ल्यूएस कैटेगरी, लेकिन कोई भी सर्टिफिकेट जनरल कैटेगरी वालों के लिए नहीं अप्लाई होगा। और ओ ईडब्ल्यूएस और ओबीसी का जो सर्टिफिकेट है वो भी एक अप्रैल के बाद ही इशू होना चाहिए, उसके पहले अगर इशू हुआ है तो वो मान्य नहीं रहेगा। प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी रहेगा Aadhaar card, PAN card, driving licence या फिर बैंक का कोई भी पासबुक। फिर Transfer Certificate और Migration Certificate, जिस भी स्कूल से आप जा रहे हो, अगर आप क्लास ट्वेल्थ के बाद डायरेक्ट जा रहे हो तो वहाँ का Transfer Certificate और Migration Certificate. Just in case अगर आप ग्रेजुएशन के बाद आ रहे हो, बीएससी के बाद आ रहे हो, तो फिर उसका भी Transfer Certificate और Migration Certificate लगेगा। इनकम सर्टिफिकेट, इनकम सर्टिफिकेट आपके फादर का, GAP CERTIFICATE, अगर ट्वेल्थ के बाद अगर आपने ड्रॉप लिया है तो कितने साल का ड्रॉप लिया है आपने, उसके लिए एक GAP CERTIFICATE बनवाना पड़ेगा। उसके बाद है अलॉटमेंट लेटर, जो कॉलेज आपको अलॉट हुआ है उसका allotment letter, medical fitness certificate, उसके बाद चार पाँच set photo copies of all the mention documents, जितने भी हम मैंने डॉक्यूमेंट्स बताए इस सब के चार से पाँच आप लोग फोटो कॉपी करवा लीजिएगा, क्योंकि कई जगह ज़रूरत पड़ता है। जहाँ पे वेरिफिकेशन करवाने आप जाओगे वहाँ पे एक सेट लगेगा, एक सेट आपके कॉलेज में लगेगा, एक दो सेट आपके अपने पास भी रखना पड़ेगा। तो ये सारे डॉक्यूमेंट्स थे जो भी ज़रूरी थे UP AYUSH COUNSELING के लिए। Thank you for watching this video and please like and subscribe to the channel.